अस्सलाम वालेकुम। आज हम section 65 miscellaneous provision relating to tax credit study करेंगे। टैक्स क्रेडिट हमने ऑलरेडी स्टडी किया है। इसके अलावा जो कुछ कंडीशन ऐसी अप्लाई होती हैं मिसलिनियस यानी वगैरह वगैरह जो वहाँ पे बताई नहीं की तो इस सेक्शन में आपको मिलती हैं। अब सेक्शन 65 को पढ़ लेते हैं, क्या कहता है कि where the person entitled to a tax credit under this part is a member of an association of person to which subsection 1 of section 92 apply, the following shall apply. क्या बात कर रहा है वो? कह रहा है कि ये जो हमने पूरा पार्ट पढ़ा टैक्स क्रेडिट्स का, इसमें अगर कोई एओपी है या कोई कोई मेंबर है एओपी का, member of an AOP, member of an association of person, कोई एसोसिएशन ऑफ पर्सन है, कोई फर्म है, कोई पार्टनरशिप है, उसका कोई मेंबर है, तो क्या अप्लाई होगा? Subsection one of section 92 apply होगा। अब सबसेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 92 क्या है इसे देख लेते हैं हम। सिर्फ ये हमारे सिलेबस का हिस्सा तो नहीं है, लेकिन वैसे देख लेते हैं क्या चीज़ है ये। ये है जी सबसेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 92। ये सेक्शन 92 एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स को डील करता है और इस सबसेक्शन 1 जो है वो an association of person shall be liable to tax separately from the its member of association. जो एओपी है, जो उसकी जो अकाउंटिंग है, उसका जो तरीकाकार है और उसकी जो टैक्सेशन है, वो उसका जो सारा मेथड है वो दिया हुआ है सेक्शन 92 में। सिंपल ये कहना ये चाह रहा है कि जो एओपी है वो अपने आप को टैक्स करेगी। जैसे हमने रिसेंटली पढ़ा है कि जो अगर एओपी है और उसके पार्टनर्स हैं तो वहाँ पे सिंगल टैक्सेशन होती है। यानी अगर या तो ये है कि एओपी की इनकम पार्टनर्स में डिवाइड हो जाए तो सिर्फ वो टैक्स देंगे, एओपी नहीं देगी, या एओपी जो है वो टैक्स दे दे तो फिर जो इनकम उसके पार्टनर्स को मिलेगी उन पे टैक्स नहीं होगा। तो ये सेक्शन 92 उसी का जिक्र कर रहा है। आगे वो कहता है द फॉलोइंग शैल अप्लाई, ये चीज़ें अप्लाई होंगी। क्या अप्लाई होंगी? Component A of the formula in subsection 2 of subsection 61, subsection 2 of section 62, subsection 2 of section 63 and subsection 2 of section 64 shall be the amount of the tax would be assessed to the individual if any amount is derived in the year that is exempt from tax under subsection 1 of section 92 were chargeable to tax. क्या कहना चाह रहा है? सिंपल सिंपल वो यहाँ पे बात कर रहा है कंपोनेंट ए की। वो कहता है ये पिछले जितने भी आपने सेक्शन पढ़े हैं टैक्स क्रेडिट के, चाहे 61 था, सेक्शन 62 टू था, सेक्शन 63 था और सेक्शन 64 था, उसमें जो भी कंपोनेंट ए था, जो ऊपर हमने हर जगह A over B multiply by C पढ़ा है, ये वाली चीज़, चाहे 63 है देखें उसका सबसेक्शन टू, इसी तरह वो कह रहा है कि चारों में जो भी ए था, ए क्या था हमें पता है कि टैक्स था, द अमाउंट ऑफ टैक्स, ठीक है। तो यानी वो ये कहना चाह रहा है कि जो कंपोनेंट ए है यानी कि अमाउंट ऑफ जो टैक्स है, अब आगे बी को पढ़ लेते हैं, फिर इसे दोनों इकट्ठा जिक्र करते हैं इनका। Component B of the formula in subsection two of 61, 62, 63 and 64 shall be taxable income of the individual for the year if any amount is derived that, that year exempt from tax under subsection 1 of section 92 were chargeable to tax. Simple इस सारी कहानी में क्या कह रहा है, जैसे मैंने आपको बताया, कोई एसोसिएशन ऑफ पर्सन है, कोई पार्टनरशिप है, कोई फर्म है, अगर एओपी टैक्स दे देती है, कंपोनेंट ए क्या है, हम इसे जो है वो देख लेते हैं। कंपोनेंट ए जो है वो टैक्स है और कंपोनेंट बी जो है वो टैक्सेबल इनकम है। वो ये कह रहा है कि अगर कोई एसोसिएशन ऑफ पर्सन जो है अपनी टैक्सेबल इनकम पे खुद टैक्स जो है वो पे कर देती है, पहले एओपी को टैक्स पे करना चाहिए, तो फिर वो इनकम जो उसके पार्टनर्स को मिलेगी। फॉर एग्जांपल, अब मैं एग्जांपल से समझाता हूँ आपको। हम देखें कंपनी में डबल टैक्सेशन होती है और जो एओपी होती है उसमें सिंगल टैक्सेशन होती है, टू टाइम टैक्सेशन नहीं होती। क्योंकि मैंने बताया था एओपी जो है वो एक रिलेशन का नाम होता है, एक एसोसिएशन का नाम होता है, जो दो बंदों के या दो से ज़्यादा लोगों के दरमियान वो रिलेशन होता है। अब जैसे एक एओपी है, फर्म है, फॉर एग्जांपल ये हज़ार रुपया इनकम अर्न करती है, ये दस हज़ार रुपये इनकम अर्न करती है, इसकी इनकम है। अब इसके अंदर जो है वो दो पार्टनर्स हैं इस एओपी के, पार्टनर वन है एंड पार्टनर टू है। अब पार्टनर वन जो है उसे इनकम कितनी मिलेगी इससे, क्योंकि ये दोनों मिलके चला रहे हैं ना, दोनों मिलके एओपी चला रहे हैं, पार्टनर वन, तो इसकी पाँच सौ रुपये इनकम होगी पार्टनर ए की। और सेम इसी तरह पार्टनर बी जो है इसकी भी पाँच सौ रुपये इनकम होगी।
सॉरी पाँच हज़ार, पाँच हज़ार इसकी इनकम होगी, पाँच हज़ार उसकी होगी। अब होता क्या है एओपी की केस में कि या तो ये है कि ये जो पार्टनर्स हैं ये अपना जब इन्हें इनकम मिले ये टैक्स पे कर दें, मतलब कि जब भी इन दोनों पार्टनर्स को इनकम मिलती है ये अपनी इस पाँच हज़ार इनकम पे टैक्स पे कर दे, ये अपनी इस पाँच हज़ार इनकम पे टैक्स पे कर दे। लेकिन सेक्शन 92 का हमें जिक्र मिलता है। सेक्शन 92 ये कहता है कि टैक्स पार्टनर्स पे करने की बजाय एओपी खुद पे करेगी, यानी टैक्स जो है वो एओपी पे कर देगी जितनी भी एओपी ने इनकम कमाई है। फॉर एग्जांपल एओपी ने इनकम कमाई है दस हज़ार रुपये, ये इस पर टैक्स पे कर देगी, यानी कि फॉर एग्जांपल दस हज़ार में से एक हज़ार रुपया या दो हज़ार रुपया टैक्स है, इसने दो हज़ार रुपया टैक्स की अमाउंट जो है वो पे कर दी। अब पीछे बच गए जो है वो हज़ार पे, आठ हज़ार पे। अब ये आठ हज़ार जो है वो दोनों पार्टनर्स को डिवाइड हो जाएंगे। कैसे डिवाइड हो जाएंगे? इसे जो है वो पार्टनर ए को भी चार हज़ार मिल जाएंगे और पार्टनर बी को भी चार हज़ार मिल जाएंगे। अब ये जो दोनों पार्टनर्स हैं इनकी जो दोनों इनकम होगी वो सिंपल ये कहना चाह रहा है कि ये टैक्सेबल नहीं होगी। अब ये जो इनकम दोनों पार्टनर्स को डिराइव हुई है, अगर ये अपना टैक्स कैलकुलेट भी करें, फॉर एग्जांपल ये पार्टनर ए जो है वो इनकम फ्रॉम सैलरी भी अर्न कर रहा है, इनकम फ्रॉम एओपी भी अर्न कर रहा है, इनकम फ्रॉम कंपनी भी अर्न कर रहा है, लेकिन ये वाली सिर्फ इसकी जो इनकम है जो एओपी से इसे मिली है, ये जो चार हजार रुपये इनकम है, इस पे कोई टैक्स नहीं होगा, ना ये टैक्सेबल इनकम शुमार होगी। ठीक है, मतलब इस पे कोई टैक्स नहीं होगा, ना ये टैक्सेबल इनकम शुमार होगी, बल्कि ये एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स होगी। हाँ, इसके अलावा कोई और इनकम वो कमा रहा है सैलरी से, बिजनेस से, वो उस हेड के मुताबिक वो उसकी टैक्सेशन होगी। लेकिन एओपी ने अगर टैक्स पे कर दिया है तो फिर उसके पार्टनर जो है वो टैक्स पे नहीं करेंगे, ये वाली उनकी इनकम टैक्सेबल इनकम और जो अमाउंट है वो एग्जेम्प्टेड होगी। ए और बी में यही बात कर रहा है। कंपोनेंट ए जो है वो टैक्स बनता है और कंपोनेंट बी जो है वो टैक्सेबल इनकम है। कंपोनेंट ए का कह रहा है वो कि यहाँ पे अगर वो कैलकुलेट भी करना चाहिए इस अमाउंट का टैक्स, तो ये कोई टैक्स नहीं होगा, वो अमाउंट टैक्स की उन्हीं की होगी, एग्जेम्प्ट होगी टैक्स से। और कंपोनेंट बी तो टैक्सेबल इनकम है कि ये जो एओपी से मिलने वाली इनकम है ये एग्जेम्प्ट फ्रॉम द टैक्स होगी। इसके अलावा जितने दूसरे सोर्सेज से कमा रहे हैं इनकम, उनकी टैक्सेशन अपनी है, उन पर टैक्स होगा, सिंपल। अब चलते हैं वापस ऑर्डिनेंस की तरफ।
पेपर में यही पूछा जा सकता है कि डबल टैक्सेशन जो है वो एओपी के केस में होती है, तो आपने बताना है कि जी सिंगल टैक्सेशन ही होती है। हाँ, कंपनी के केस में डबल टैक्सेशन ज़रूर होती है। Any credit allowed under this part shall be applied in accordance with section 3 of section 4. कोई भी आपको जो है वो, अच्छा अब ये क्या है, सेक्शन 3 ऑफ सेक्शन 4 का जिक्र हमें मिल रहा है, सब सेक्शन 3 ऑफ सेक्शन 4 का। एनी क्रेडिट अलाउड, कोई भी हमें क्रेडिट मिलता है, अलाउ होता है, उसका ट्रीटमेंट सेक्शन 3 सब सेक्शन 3 और सेक्शन 4 के तहत होगा। ये क्या है, इसे देख लेते हैं। ये जी सेक्शन 4 हो गया, charge of tax, tax on taxable income हो गया, और सब सेक्शन 3 इसका हो गया। ये ये कह रहा है where tax payer is allow more than one tax credit, यानी इस सेक्शन में असल में जिक्र किया गया कि अगर एक बंदा है उसे एक से ज्यादा टैक्स क्रेडिट मिलते हैं, एक एओपी है या मेंबर ऑफ एओपी है, उसे टैक्स क्रेडिट जो है वो कई मिलते हैं, ए, एक से ज्यादा टैक्स क्रेडिट मिलते हैं, तो फिर कौन सा टैक्स क्रेडिट जो है वो पहले लिया जाएगा, उसका क्या ट्रीटमेंट होगा। वो कह रहा है कि आप foreign tax credit allow under sub section, जो भी उसे टैक्स क्रेडिट अगर एक से ज्यादा मिले तो सबसे पहले जो फॉरेन इनकम पे जो उसका टैक्स होगा वो टैक्स क्रेडिट होगा वो सबसे पहले लिया जाएगा। इस तरह और any credit allow under part ten of chapter three, chapter three का जो लास्ट पार्ट है उसमें जो टैक्स क्रेडिट्स दिए गए हैं जो हमने पीछे पढ़े हैं वो उसके बाद लिए जाएंगे। और उसके बाद सेक्शन 47 एंड 168 ये सैलरी और एडवांस टैक्सेस और दूसरी चीज़ों को डील करता है, जैसे मैंने टीचर्स का बताया था, कोई रिसर्चर है, तो इस तरह कोई अगर सेक्शन 147 में जो टैक्स क्रेडिट्स दिए गए हैं वो आखिर में लिए जाएंगे। तो यानी ये एक मैकेनिज्म बता रहा है कि अगर मल्टीपल आपको टैक्स क्रेडिट मिले तो सबसे पहले कौन सा टैक्स क्रेडिट जो है वो लिया जाएगा। वो कह रहा है फॉरेन इनकम वाला पहले लिया जाएगा और बाकी जो है बाद में लिए जाएंगे। प्रॉपर मैकेनिज्म बता रहा है, ये हमारे सिलेबस का हिस्सा नहीं है, सिर्फ आईडी के लिए हमने देखा। सिंपल यहाँ पे वो यही कहना चाह रहा है कि any tax credit allowed under this part shall be applied in accordance with section three of section four. वो ये कहना चाह रहा है कि जो भी आपको टैक्स क्रेडिट अगर एक से ज्यादा मिल जाते हैं तो फिर उसका ट्रीटमेंट वैसे ही होगा जो sub section three of section four में दिया गया है, कि यानी कि जो कहा गया है वहां पे कि पहले कौन सा टैक्स क्रेडिट लेना है तो पहले आप वो वाला टैक्स क्रेडिट लेंगे। आगे इसे ही कंटिन्यू कर रहा है, subject to sub section four of section 4 or part of a tax credit allowed to a person under the part of for tax year is not able to credit it under subsection 3 of subsection 4 shall not be refunded, carry forward to a subsequent tax year or carry back to a preceding tax year. बस यही चीज इसमें इंपॉर्टेंट है सिंपल वो यहाँ पे ये ऊपर वाले में ये कहना चाह रहा है, कहता अगर आपको मल्टीपल टैक्स क्रेडिट्स मिले थे, यानी कि फॉर एग्जांपल कि आपको एक से ज़्यादा जो है वो टैक्स क्रेडिट दे दिए गए, आप क्या आपकी जो इनकम थी वो थी दस हज़ार रुपये, ठीक है, और आपको जो है वो तीन चार टैक्स क्रेडिट्स मिल गए, तो पता चला कि आपका जो दस हज़ार है पूरा का पूरा वो तो लेस हो गया, अब ऊपर उल्टा जो है वो दो हज़ार रुपये और आपके जो है वो बैलेंस बचता है, रिफंड बनता है, यानी कि यानी कि आपको दस हज़ार फॉर एग्जांपल आपका टैक्स था, लेकिन आपको जो टैक्स क्रेडिट मिला मुख्तलिफ जो है वो मल्टीपल टैक्स क्रेडिट की वजह से, तो वो आपको मिल गया बारह हज़ार रुपया। तो अब बारह हज़ार टैक्स क्रेडिट है, दस हज़ार आपका टैक्स था, माइनस करें दो हज़ार तो आपका रिफंड हो गया। तो वो कह रहा है कि नहीं, अगर ये जो आपको दो हज़ार रुपये हैं आप इसका रिफंड नहीं ले सकते, शैल not be refunded, ना ही इस दो हज़ार रुपये को आप अगले साल के लिए लेके जा सकते हैं, कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, और ना ही इस दो हज़ार को पिछले अगर साल की कोई आपकी टैक्स लाइबिलिटी रहती थी उसके साथ इसे एडजस्ट कर सकते हैं। जो टैक्स क्रेडिट आपको दिए गए हैं वो इसी साल के लिए हैं, ना रिफंड मिलेगा आपको, ना कैरी फॉरवर्ड आप करेंगे, ना पिछले साल की टैक्स लाइबिलिटी उससे पे करेंगे। सिंपल। आगे कहता है where the person to whom subsection three apply is a member of an AOP of subsection 192, the amount of any excess tax credit under subsection 3 for a tax year may be claimed as a credit by the association for that year. Simple जो हमने अभी ऊपर इस कहानी में पढ़ा है, ये सारी चीज में अभी पढ़ा है, वो यहाँ पे इसी की बात दोबारा कर रहा है। वो कह रहा है कि अगर एक बंदा मेंबर ऑफ एन एओपी था, ये हम मेंबर ऑफ एन एओपी का ही पढ़े हैं सारे का सारा, member of association of person था, और ये हम पढ़ चुके हैं, the amount of any tax credit under subsection 3 for a tax year may be claimed as tax credit by the association of the person. देखें अभी मैंने आपको ऊपर सबसेक्शन 3 में एक चीज पढ़ाई है, मैंने ये बताया आपको कि कोई भी जो टैक्स क्रेडिट है वो एक्सेस टैक्स क्रेडिट जो है वो वो आप ना कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, ना आप कैरी बैक कर सकते हैं, ना उसे जो है वो पैसों में रिफंड उसका क्लेम कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं आप उस पैसों, उस टैक्स क्रेडिट का? तो यानी कि ये तो आपका टैक्स क्रेडिट ज़ाया हो गया, ये जो हमने ऊपर अभी पढ़ा है सबसेक्शन 3 में। तो वो यहाँ पे ये कहता है कि अगर एक एओपी थी, मेंबर ऑफ एओपी था, उसका टैक्स क्रेडिट में ये चीज़ आती थी कि यानी कि उसका बारह हज़ार रुपये टैक्स क्रेडिट था, दस हज़ार रुपये उसका टैक्स था, दो हज़ार रुपये उसके बच गए। वो मेंबर जो था वो तो अब कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकता, ना ही वो कैरी बैक कर सकता है, ना ही वो रिफंड ले सकता है। लेकिन अगर वो बंदा किसी एओपी का मेंबर है तो मेंबर की बजाय वो जो दो हज़ार रुपये टैक्स क्रेडिट की अमाउंट है वो अब वो एओपी क्लेम कर सकती है। मतलब वो जो दो हज़ार रुपये टैक्स क्रेडिट है उसे एओपी जो है वो ले सकती है, उसे यूज कर सकती है, उसे टैक्स क्रेडिट को फॉर दैट ईयर, उस साल में एओपी जो है वो यूज कर सकती है। जैसे मैंने अभी बताया आपको कि जो एओपी है और जो पार्टनर्स हैं सिंगल उनमें टैक्सेशन होती है, तो अगर इसके पास कोई टैक्स क्रेडिट बचा हुआ है, अगर किसी मेंबर ऑफ द एओपी के पास टैक्स क्रेडिट जो है वो बनता है, सिंपल अभी एग्जांपल से समझ लेते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम समझ लेते हैं कि एक ही मेंबर था एओपी का, इसकी इनकम ये दस हजार रुपये थी, ठीक है, लेकिन ये मेंबर जो था ये फॉरेन इनकम भी कमा रहा था और इनकम भी कमा रहा था, यही एओपी से इसे इनकम आ गई। अब इसे जो है वो जब इसने टैक्स क्रेडिट अपना देखा तो इसे बारह हजार रुपये टैक्स क्रेडिट मिल गया, बारह हजार रुपये। तो इसने जब अपनी कैलकुलेशन की तो इसे तो पता चला कि इसका तो दो हजार रुपये टैक्स लाइबिलिटी इसकी जो है वो ख़त्म हो गई और टैक्स रिफंड इसका दो हज़ार रुपये बन गया। मतलब रिमेनिंग टैक्स क्रेडिट जब इस एडजस्ट करने के बाद इसे पता चला कि वो दो हज़ार रुपये है। हमने सब सेक्शन थ्री में पढ़ा कि ये जो दो हज़ार रुपये हैं वो वापस जो है रिफंड के सूरत में नहीं ले सकता, ना कैरी फॉरवर्ड कर सकता है, ना उसे कैरी बैक कर सकता है। हाँ, आगे सबसेक्शन फोर में एक चीज कह रहा है सबसेक्शन फोर कि अगर ये बंदा एओपी का मेंबर है, जैसे ये एओपी का मेंबर है, तो ये जो एओपी है ये वाला दो हजार रुपये टैक्स क्रेडिट जो है वो उसे यूज कर सकती है उस साल में। अगर एओपी का कोई टैक्स पेंडिंग है तो ये जो एओपी है ये वो अपने पार्टनर का जो टैक्स क्रेडिट है वो यूज कर सकती है। Simple is that. Subsection 4 applies only where the member of uh, association of uh, AOP uh, agree in writing for subsection 2 apply for, and such agreement in writing must be furnished with the association of return of income for that year. इसी का जिक्र कर रहा है, वो कहता है कि सबसेक्शन फोर में जो हमने कहा है कि मेंबर का जो टैक्स है वो एओपी क्लेम कर सकती है, लेकिन उसकी शर्त ये है कि जो एओपी और मेंबर के दरमियान रिटन एग्रीमेंट हो कि आप मेरा ये जो टैक्स क्रेडिट है ये क्लेम ले लें, ये ना हो कि कल को एओपी क्लेम कर लें और मेंबर कहे मैंने तो इसे परमिशन ही नहीं दी थी। ऐसे नहीं होगा, बल्कि आप रिटन एग्रीमेंट हो दोनों का पेपर के ऊपर, और प्लस जब आप अपनी रिटर्न फर्निश करेगी एओपी तो एओपी अपना रिटर्न फर्निश करने के साथ ये एग्रीमेंट की कॉपी भी सबमिट करेगी, फर्निश करेगी डिपार्टमेंट को।
फिर ही जो है वो ईओपी इस क्रेडिट को क्लेम कर सकेगी अपने टैक्स मेंबर के। Where the person is entitled to tax credit under section 65B, 65D or 65E, uh, provision of clause D of subsection 2 of section 169 and clause D of subsection 1 of section 1133 shall not apply. वो यहाँ पे ये कह रहा है कि अगर कोई बंदा where the person is entitled to tax credit under section 65B, D और E, अगर किसी भी पर्सन को पैंसठ बी, डी और ई के तहत कोई टैक्स क्रेडिट मिला है तो provision of clause D of subsection 2 of section 169 and clause D of subsection 1 of section 113 shall not apply. अब ये दोनों सेक्शन क्या हैं देख लेते हैं हम इसे। सिलेबस का हिस्सा नहीं है लेकिन सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए। अच्छा, पहले एक कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं कि एमटीआर क्या होती है। एम, तीन तरह की रजीम्स होती हैं टैक्स में। एक कहलाती है MTR minimum tax regime, minimum tax regime, और एक होती है एफटीआर फाइनल टैक्स रजीम, और एक normal tax regime. Minimum tax regime क्या होती है कि जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, बहुत सुपर कंपनीज हैं, अरबों में इनकम करती हैं, तो कुछ उनके टर्नओवर के पे टैक्स होता है, यानी कि बाद में साल में वो इनकम असेस करेंगी अपनी, लेकिन जैसे उनका बिलियंस ऑफ रुपीस की सेल है तो मिनिमम एक, एक परसेंट जो अपने टर्नओवर का जो हिसाब किताब लगा के वो जो है टैक्स जमा करवाएँगी, टर्नओवर टैक्स जमा करवाएँगी, एक परसेंट मिनिमम टैक्स जमा करवाएँगी। मतलब जो बहुत बड़ी कंपनीज हैं, मेगा कंपनीज हैं, वो मिनिमम जो टैक्स की अमाउंट है वो एडवांस में जमा करवा देंगी, बाकी साल खत्म होगा तो असेसमेंट करती रहेंगी। अब ये जो मिनिमम टैक्स है उन्होंने जमा करवाया है, जब साल बाद वो अपना हिसाब लगाएँगी तो ये अनएडजस्टेबल होगा, चाहे साल बाद उनका टैक्स ज़्यादा बनता हुआ कम बनता हुआ, उन्हें प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ, ये जो इन्होंने मिनिमम टैक्स जमा करवा दिया ये कोई भी एडजस्ट नहीं होगा। अब मिनिमम टैक्स को कौन सा सेक्शन डील करता है? इसे डील करता है सेक्शन 113। अच्छा, अब आ जाते हैं एफटीआर में। फाइनल टैक्स रिजीम क्या होती है? फाइनल टैक्स रिजीम ये होती है कि कंपनी का जितना भी टैक्स बनेगा साल बाद असेसमेंट होगी, हिसाब किताब होगा, वो बाद की बात है, जब साल आएगा हम देखेंगे। तो कंपनी साल के शुरू में या अपनी जो टैक्स लाइबिलिटी है एक एस्टिमेटेड बेसिस पे उसे ख़त्म करने के लिए जो है वो एक एफटीआर रजीम भी अडॉप्ट कर सकती है कि मैं जो है आपको इतना फाइनल टैक्स जमा करवा देती हूँ, सिंपल। चाहे मेरा टैक्स साल बाद ज़्यादा बने, कम बने, थोड़ा बने, क्रेडिट मिले, ये हो, नो, मैं F T R final tax जो है वो आपको जमा करवा देती हूँ और ये मेरी final discharge of tax liability होगी। इसके अलावा मेरा जितना भी टैक्स बने मेरे पे कोई भी टैक्स नहीं होगा। ये मेरी it is the final discharge of tax liability और इसे डील करता है एफ टी आर को सेक्शन 169। हर कंपनीज के लिए ऑप्शन नहीं होती है, इसके भी क्राइटेरिया है। यहाँ समझने के लिए सिर्फ इतना ही। वो यहाँ पे कह रहा है, दो चीज़ों का जिक्र कर रहा है, वापस हम ला की तरफ जाते हैं। वो कह रहा है कि सेक्शन 169 और सेक्शन 113 शैल नॉट अप्लाई। 169 को देख लेते हैं। ये है जी 169 जो मैंने अभी आपको बताया, फाइनल टैक्सेशन को, फाइनल टैक्स रिजीम को डील करता है। और ये है जी सेक्शन 113 जो मिनिमम टैक्स को डील करता है। यहाँ पे वो ये कह रहा है कि अगर पैंसठ बी, पैंसठ डी और पैंसठ ई के तहत आपको कोई टैक्स क्रेडिट मिला है तो फिर आपके ऊपर जो मिनिमम टैक्स वाला सेक्शन 113 और, अ, 169 फाइनल टैक्स वाला सेक्शन जो है वो आप पे किसी भी सूरत अप्लाई नहीं होगा। यानी कि अगर आपको इन तीन ऊपर सेक्शन के तहत पैंसठ बी, डी और ई के तहत टैक्स क्रेडिट मिल गया है तो फिर ये मिनिमम और फाइनल टैक्स रजीम आप पे अप्लाई नहीं होगी। सिंपल। हमने पीछे इन्वेस्टमेंट्स का सेक्शन पढ़ा है कि इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करना चाहती है, उस पर टैक्स क्रेडिट देना चाहती है, तो कुछ प्रोविजंस हैं उस हवाले से हम देख लेते हैं। Where tax payer being a company invest any amount in the purchase of plant and machinery और the purposes of extension, expansion, balancing, modernization and replacement of the plant and machinery already installed therein is an industrial undertaking set up in Pakistan and owned by it. नाम जो चीज़ें हमने देखी हैं कि कोई भी इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग या कोई भी प्लांट एंड मशीनरी जो है वो सेटअप करती है, उसे जो है वो री डिज़ाइन करती है या रीन्यू करती है या नई लेके आती है, तो already installed in an industrial undertaking set up in Pakistan and owned by it, credit equal to 10% of the amount so invested. जितनी उसने अमाउंट इन्वेस्ट की है उस पूरी अमाउंट का 10% जो उसे क्रेडिट है वो दिया जाएगा। Shall be allow against tax payable, जितनी भी उसकी टैक्स लाइबिलिटी है उस पर 10% तक टैक्स क्रेडिट उसे मिलेगा। Including on account of minimum tax and final tax payable any of the provision of this ordinance by it in the manner hereafter provided. अगर उसने कोई मिनिमम टैक्स भी पे किया या फाइनल टैक्स भी पे किया है तो फिर भी जो है ये 10% का क्लेम वो ले सकता है। आगे Provide that for tax year 2019 the rate credit shall be equal to 5% of the amount so invested. हाँ, अगर उसने 2019 में ये इन्वेस्टमेंट की है, 2019 में कोई मशीनरी वगैरह इंस्टॉल किया है, तो फिर ये जो अमाउंट है 10% उसे क्रेडिट के तौर पे नहीं मिलेगी, बल्कि ये अमाउंट जो है वो सिर्फ 5% ही दी जाएगी। Provide further that the provision of subsection 5 relating to carry forward of the credit to be deducted from tax payable to the following tax year as specified in subsection shall continue to apply after tax year 2019 end. असल में ये जिक्र करा है यहाँ पे सबसेक्शन 5 का, जो भी हम, अ, फर्दर आगे जाके देखते हैं। और दूसरी बात ये कर रहा है कि जो भी आपका टैक्स क्रेडिट है, जैसे सबसेक्शन 5 में दिया गया है, मैकेनिज्म जैसे सबसेक्शन 5 में दिया गया है, उसे आप कैरी फॉरवर्ड उस मैकेनिज्म के तहत कर सकते हैं। आगे सबसेक्शन 5 पढ़ते हैं तो फिर क्लियर हो जाएगा। आगे है the provision of subsection 1 shall apply if the plant and machinery is purchased and installed at the time between the first day of, uh, July 2010 and the 13 day, uh, day of June 2019। जो अभी हमने ऊपर सबसेक्शन 1 पढ़ा है, वो कहता है ये प्रोविजन तब अप्लाई होंगी सबसेक्शन 1 वाली, ये यानी 10% वाली। कहता है ये प्रोविजन तब अप्लाई होंगी अगर आपने इस टेन्योर के दरमियान जो है वो प्लांट और मशीनरी जो है वो खरीदी हो। वो टेन्योर कौन सा है? जुलाई 2010 से लेकर जून 2019 तक का। आगे कहता है the amount of credit admissible under this section shall be deducted from a tax payable by the taxpayer in respect of the tax year in which the plant of machinery is purchased or which the plant is referred to subsection 1 is invested and installed. Subsection 3 में यही कह रहा है कि जिस साल आपने प्लांट और मशीनरी में इन्वेस्टमेंट की है, या जिस साल आपने उस प्लांट एंड मशीनरी की इंस्टॉलेशन की है, या जिस साल आपने वो चीज़ परचेज की है, आप जो टैक्स क्रेडिट है वो भी उसी साल में क्लेम कर सकते हैं। ये नहीं है कि आप प्लांट एंड मशीनरी 2011 में खरीदी है, आपने उनकी इंस्टॉलेशन भी तब हुई है और जो टैक्स क्रेडिट है वो आप 2016 में क्लेम कर रहे हैं, ऐसे नहीं होगा। उसी साल में आपको टैक्स क्रेडिट अपनी टैक्स लाइबिलिटी के अगेंस्ट एडजस्ट करना है, क्लेम करना है। आगे कहता है the provision of this section shall mutatis mutandis apply to company setup in Pakistan which make investment through 100% of new equity. एक ऐसी कंपनी जो पाकिस्तान में अपना सेटअप इंस्टॉल करती है before the first day of July 2011 से, और 100% नई इक्विटी होती है, मतलब 100% नया सेटअप होता है उसका, 100% न्यू शेयर्स होते हैं, यानी नए लोग लगाते हैं, पुरानी कोई कंपनी दोबारा नया स्ट्रक्चर खड़ा नहीं करती, बल्कि न्यू कंपनी स्टार्ट होती है इस डेट्स के दरमियान during first day of July 2011 and 30 day of June 2016।
For the purposes of balancing, modernization and replacement of the plant and machinery already installed is an industrial undertaking owned by the company. However, credit equal to 20% of the amount so invested shall be allowed against tax payable, including an amount of minimum and final tax payable under any provision of this ordinance. The tax credit allowed uh, in the year in which the plant and machinery for the purpose of which the investment as aforesaid is made installed therein. Explanation: for the purpose of this section, term new equity shall have the same meaning as defined in section पैंसठ E. पैंसठ ई को देखना पड़ेगा हमें, लेकिन यहाँ पे सिंपल आपको यही कहना चाह रहा है इस पूरी स्टोरी में सबसेक्शन फोर की कि एक नई कंपनी इस्टेब्लिश होती है पाकिस्तान में, इन डेट्स में जो गिवन है ऊपर, वो अपना प्लांट जो है वो सेटअप और इंस्टॉल करती है। लेकिन शर्त यह है कि जो कंपनी है वो बिल्कुल नई है, यानी हंड्रेड परसेंट न्यू कैपिटल के साथ, हंड्रेड परसेंट न्यू ओनर्स के साथ, हंड्रेड परसेंट न्यू शेयर्स के साथ वो सेटअप होती है। तो अगर इन डेट्स में वो कोई प्लांट और मशीनरी इंस्टॉल करती है तो फिर उसे जो टैक्स क्रेडिट है वो दुगना दिया जाएगा, इक्वल टू ट्वेंटी परसेंट। जो उन्हें अगर उसने मशीनरी की मॉडर्नाइज मॉडर्नाइजेशन करनी है, बैलेंसिंग करनी है, रिप्लेसमेंट करनी है, तो फिर उसे हंड्रेड परसेंट जो, जो है वो, मतलब कि अगर वो हंड्रेड परसेंट न्यू कैपिटल वाली कंपनी है तो उसे ट्वेंटी परसेंट जो है वो टैक्स क्रेडिट दिया जाएगा अगेंस्ट इस टैक्स लाइबिलिटी। अच्छा, ये टैक्स क्रेडिट जो है वो जैसे मैंने आपको बताया था minimum tax regime, final tax regime जो है वहाँ पे कोई एडजस्ट नहीं हो सकता, लेकिन अगर उसने कोई एमटीआर के तहत भी टैक्स पे किया या एफटीआर के तहत भी, तो ये जो टैक्स क्रेडिट उसे मिलेगा ये यहाँ भी एडजस्ट हो सक, सकता है। उसने कोई मिनिमम टैक्स पे किया है या फाइनल टैक्स पे किया है, उस टैक्स के अगेंस्ट भी उसे जो है वो ये पैसे, ये twenty percent tax credit adjust हो सकता है। तक आगे वो कहता है एक्सप्लेनेशन जो उसने दी है कि पैंसठ ई सेक्शन पैंसठ ई अभी आगे हम जाके पढ़ने वाले हैं इसके बाद, तो वो कहता है न्यू इक्विटी वही समझी जाएगी जो सबसेक्शन फाइव में बताई गई है और सबसेक्शन सेवन में। तो पैंसठ ई आगे जाके हम देखते हैं क्या है न्यू इक्विटी। वैसे न्यू इक्विटी का मतलब यही है कि न्यू जो है वो शेयर्स, नए लोग, नया सेटअप, नई कंपनी। आगे है जी सबसेक्शन फाइव। अच्छा हाँ, लास्ट में वो ये कहता है investment as made aforesaid made install देने, यानी जिस साल उसने ये चीज़ इंस्टॉल की है प्लांट और मशीनरी, तो टैक्स क्रेडिट भी उसे उसी साल में ही मिलेगा।
Where no tax is payable by the taxpayer in respect of the tax year in which the plant or machinery installed, or where tax payable is less than the amount of credit as aforesaid, the amount of credit so much as if uh, it is in excess thereof, as the case may be, shall carry forward and deducted from the tax payable by the taxpayer in respect of the following tax years and so on. But no amount shall be carried forward to more than two tax year in the case of investment referred in subsection 1 and for the more than five tax year in uh, respect of investment carried uh, subsection 4. However, deduction made under this section shall not exceed aggregate limit specified in subsection 1 or subsection 4 as the case may be. अच्छा, यहाँ पे दो चीज़ों का जिक्र कर रहा है सबसेक्शन 5 में, हम इसे पढ़ रहे हैं। वो ये कह रहा है, देखें जब कोई कंपनी इंस्टॉल होती है, किसी कंपनी को फॉर एग्जांपल टैक्स क्रेडिट मिलता है, बिल्कुल मैं इसे समराइज करता हूँ, टैक्स क्रेडिट मिला है फॉर एग्जांपल एक कंपनी है, उसकी टैक्स लाइबिलिटी है पाँच लाख रुपए, लेकिन उसे टैक्स क्रेडिट मिल गया सात लाख रुपए। तो अब वो दो साल का जो दो जो दो लाख का टैक्स क्रेडिट है, अब उसका क्या होगा, जो एक्सेस टैक्स क्रेडिट है यहाँ पे जो एडजस्ट नहीं हो सकता, यहाँ पे लिखा भी हुआ है the amount of credit so much of it is in excess thereof as the case may be. जो भी एक्सेस टैक्स क्रेडिट है, जो भी एक्सेस अमाउंट है उस टैक्स क्रेडिट की जो एडजस्ट नहीं हो सकी, be shall be carry forward and deducted, उसे कैरी फॉरवर्ड कर लिया जाएगा और अगले साल की जो आपकी टैक्स लाइबिलिटी है उसमें से उसे अगले साल जाके डिडक्ट कर लिया जाएगा, यानी अगले साल उस टैक्स क्रेडिट को यूज कर लिया जाएगा। But no such amount shall be carry forward for the for than two years. लेकिन अच्छा आगे ये दो कंडीशन है, बिल्कुल समराइज ये है इसका कि अगर आप एक कंपनी है और आपको एक टैक्स क्रेडिट मिल जाता है, आपकी टैक्स लाइबिलिटी उस साल कम होती है, पाँच लाख आपकी टैक्स लाइबिलिटी है, टैक्स क्रेडिट सात साल, टैक्स क्रेडिट जो है वो सात लाख रुपए है, तो फिर आप उस टैक्स क्रेडिट जो दो लाख रुपए है अगले साल ले जाएंगे, कैरी फॉरवर्ड कर लेंगे और अगले साल ले जाके उसे जो भी अगले साल आपका टैक्स बनता हुआ उसके साथ उसे एडजस्ट कर लेंगे, नंबर वन। सेकंड में आगे दो कंडीशन बन रहा है, अब वो एडजस्ट कब तक कर सकते हैं, कितने टाइम तक कर सकते हैं, कितने, जैसे हमने पीछे बार बार पढ़ा है कितने साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, अब उसकी बात कर रहा है। आगे वो कह रहा है कि where in the case of investment referred in subsection 1 for more than 5 years, in respect of investment referred in subsection 4, however, the deduction made under subsection 4 shall not aggregate limit specified in subsection etc.
यहाँ पे वो ये कह रहा है कि जो सबसेक्शन वन हमने ऊपर पढ़ा है, इसी का पहला पहला सबसेक्शन वन। अब सबसेक्शन वन क्या कहता था? वो ये कहता था कि अगर कोई भी बंदा पाकिस्तान में प्लांट और मशीनरी इंस्टॉल करता है, रिपेयर करता है, उसे मॉडर्नाइज करता है, रिप्लेस करवाता है, चाहे पुरानी पुरानी एंटिटी है, पुरानी जो है वो कंपनी है, प्लांट चाहे नया लगाती है या उसे रिप्लेस करवाती है, उसे मॉडर्नाइज करवाती है, ये कहता था सबसेक्शन वन। और सबसेक्शन फोर क्या कहता था कि एक हंड्रेड परसेंट न्यू कैपिटल के साथ, नई, नए नाम के साथ, नए शेयर्स के साथ नई कंपनी इंस्टॉल होती है और प्लांट वगैरह सेटअप करती है, या नई कंपनी अपने एक प्लांट को रिप्लेस करती है। तो देखें जब कंपनी नई नई बनती है तो उसे जो है वो लॉस शुरू में तो प्रोडक्शन भी उनकी कम होती है, आहिस्ता आहिस्ता जब कंपनी का काम बढ़ता है फिर प्रोडक्शन इंक्रीज होती है, फिर सेल्स इंक्रीज होती हैं और फिर प्रॉफिट आना शुरू होता है होता है ज़्यादा, फिर टैक्स भी ज़्यादा लगता है, जब प्रॉफिट ज़्यादा होता है टैक्स ज़्यादा लगता है, फिर टैक्स लाइबिलिटी भी ज़्यादा बनती है। तो इसलिए वो ये कह रहा है कि जो पुरानी कंपनी है वो अपना ये जो टैक्स क्रेडिट है ये सिर्फ दो साल तक जो है वो कैरी फॉरवर्ड कर सकती है, और जो न्यू कंपनी है, जो सब सेक्शन फोर में हमने जिसका जिक्र किया है न्यू कंपनी का, वो अपना ये जो टैक्स क्रेडिट है वो पाँच साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकती है। सिंपल इज दैट. पुरानी कंपनी दो साल तक और न्यू सेटअप जो है वो पाँच साल तक अपना ये टैक्स क्या जो क्रेडिट है वो पाँच साल तक आगे ले जाके उसे एडजस्ट कर सकती है। आगे क्या कहता है, आगे हम देख लेते हैं कि लास्ट है subsection six, where any credit is allowed under this section and subsequently it is uh, discovered by the commissioner IR at that may one or more conditions specified in this section was or were not fulfilled as the case may be, commissioner contained this ordinance shall recompute the tax payable by the taxpayer for the relevant tax year and the provision of this ordinance so far accordingly. Simple जैसे हमने हमेशा ही पीछे पढ़ा है कि अगर ऊपर जितनी कंडीशंस दी गई हैं सबसेक्शन फाइव तक, अगर कोई कंपनी उस कंडीशन को फुलफिल नहीं करती तो कमिश्नर ये समझेगा कि जो उसे टैक्स क्रेडिट मिला है वो गलती से मिल गया है, और जो जो भी उसकी इनकम थी उस साल, तो रेलिवेंट कमिश्नर जो है वो दोबारा उसकी इनकम रिकम्प्यूट करेगा और रिकम्प्यूट करने के बाद टैक्स का की जो असेसमेंट दोबारा करेगा और जो भी टैक्स की अमाउंट हुई उस साल की कंपनी को भिजवा देगा नोटिस के ये आप अमाउंट पे करें, ये रॉन्गली आपको क्रेडिट हो गया था, आपने कंडीशन फुलफिल नहीं की, लिहाजा ये टैक्स आप सरकार को जमा करवाएं। एंड लास्ट है आई थिंक ये section section 65E tax credit for industrial undertaking establish before the first day of July 2011।